जिंदगी से जंग हार गए vikram gokhale, अस्पताल में ली आखिरी सांस। मशहूर एक्टर vikram gokhale का निधन हो गया है। vikram gokhale की हालत लंबे समय से खराब चल रही थी। उनके फैंस उनके लिए लगातार दुआएं भी कर रहे थे। पुणे के दीनानाथ मंगेशकर अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। हालांकि परिवार की ओर से कहा जा रहा था कि उनकी हालत में सुधार है, लेकिन अब vikram gokhale हमारे बीच नहीं रहे। उनके फैंस को इस खबर के बाद काफ़ी झटका लगा है। बता दें कि बुधवार को एक्टर के निधन की खबर सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई थी, जिसके बाद उनकी पत्नी रुशाली गोखले ने गुरुवार सुबह इस खबर को अफवाह बताया। साथ ही लोगों को लेटेस्ट अपडेट देते हुए जानकारी दी थी कि वो कोमा में हैं। एक्टर के निधन की खबर सुनने के बाद कई सेलिब्रिटीज ने एक्टर को सोशल मीडिया पर श्रद्धांजलि भी दी थी। vikram gokhale ने अपने करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ इकहत्तर में आई अमिताभ बच्चन की फिल्म परवाना से की थी। vikram gokhale ने हिंदी और मराठी फिल्मों में शानदार अभिनय भी किया था। उन्होंने फिल्म भूल भुलैया, मिशन मंगल, दे दनादन, हिचकी, निकम्मा, अग्निपथ और हम दिल दे चुके सनम जैसी शानदार फिल्में की है। vikram gokhale के कुछ किरदार हमेशा जहन में रहेंगे। बता दें कि vikram gokhale आखिरी बार शिल्पा शेट्टी और अभिमन्यु दसानी के साथ फिल्म निकम्मा में नजर आए थे।